Hello friends, welcome to my channel always happy. मैं हूं शाहीन जमान। आज आप लोगों को मैं बताने वाला हूँ कि काफ़ी सारे लोगों को कहना है कि वो सेल्फ एम्प्लॉयड है, लेकिन उनके पास आईटीआर नहीं है, लेकिन फिर भी वो लोग AXIS BANK Ka CREDIT CARD लेना चाहते हैं, तो वो कैसे ले। और ख़ास करके एक बंदा है जो मृत्युंजय पाधी करके, उन्होंने बहुत बार रिक्वेस्ट किया है हमको कि वीडियो बनाने के लिए कि किस तरह से अप्लाई करें, तो मैं उनके लिए ख़ास तौर पे और बाकी सब सभी सब्सक्राइब के सब्सक्राइबर के लिए मैं ये वीडियो डेडिकेट कर रहा हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। ये वीडियो का पहला पार्ट है, दूसरी पार्ट मैं इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, ठीक है।
इस पहला पार्ट में मैं बताने वाला हूँ कि जिन लोगों के पास आईटीआर नहीं है और पहले से कोई किसी भी bank का भी CREDIT CARD प्रेजेंट नहीं है, उन लोगों को उन लोगों ने कैसे CREDIT CARD ले सकते हैं। जैसे कि AXIS BANK का देख सकते हो कि हमने एक पेज ओपन करके रखा है, EASY ACCESS SAVINGS ACCOUNT। तो आप ब्रांच में विजिट करके भी आप ऑफलाइन पे अप्लाई कर सकते हो और AXIS BANK का एक SAVINGS ACCOUNT OPEN करवा सकते हो। और अगर आप चाहो तो ऑनलाइन पे भी आप फॉर्म फिलअप करके सबमिट कर सकते हो। तो आपका जो एक कस्टमर केयर से कॉल आएगा, कस्टमर केयर से कॉल आने के बाद आपके आपको बता दिया जाएगा, डिटेल्स में पूछा जाएगा आपका नाम वगैरह और कौन सा अकाउंट आप ओपन करना चाहते हो और नज़दीकी ब्रांच का नाम क्या है, सब कुछ बताने पर वो क्या करेगा, नज़दीकी ब्रांच से एक ऑफिसर को आपके पास घर पे भेज देगा। घर से आपका जो केवाईसी वगैरह फुल कंप्लीट कर करवा के वो आपका पासबुक, चेकबुक, एटीएम सब कुछ आपको दे के जाएगा। मतलब इसका मतलब अगर आप ऑनलाइन पे अगर ये फॉर्म डाल फिलअप करते हो तो आपका घर पे बैठे बैठे आपका अकाउंट ओपन हो जाएगा। और अगर आप जानना चाहते हो कि ये जो EASY ACCESS SAVINGS ACCOUNT है, इसके फुल डिटेल्स अगर जानना चाहते हो तो कमेंट करना, तो मैं बता दूंगा इसका क्या-क्या सुविधाएं हैं और क्या-क्या असुविधाएं हैं। लेकिन मुझे जो खास अच्छा लगा CREDIT CARD के लिए वो EASY ACCESS SAVINGS ACCOUNT। बाकी आपकी मर्जी, आप चाहो तो आप खुद से भी ट्राई कर सकते हो किसी भी बैंक अकाउंट, किसी भी तरह की अकाउंट। लेकिन मेरा जो भी अच्छा लगा ये बता दिया आप लोगों को। तो ये जो अकाउंट है आप ब्रांच में विजिट करके भी ऑफलाइन में आप अप्लाई कर सकते हो और ऑनलाइन पे भी अप्लाई कर सकते हो। ऑनलाइन का तरीका मैं वीडियो में बता दूंगा, स्किप मत के आप देखते रहिए। जैसे कि बता दूं कि केवाईसी डॉक्यूमेंट आप लोगों को पता ही होगा कि आधार कार्ड, पैन कार्ड, ठीक है, और इसके साथ साथ पासपोर्ट साइज़ का फ़ोटो लगता है और कभी-कभी वोटर कार्ड भी मांग लेता है वो लोग। तो ये सब कुछ देने पर आपका हो जाएगा अकाउंट ओपन। अकाउंट ओपन करने के बाद आपको क्या है, CREDIT CARD, जैसे कि CREDIT CARD उन्हीं लोगों को देता है ब्रांच बैंक कि जिनका ट्रांजैक्शन अच्छा हो, ठीक है। अच्छा मतलब कैसा, अगर आप ऑनलाइन पे ज़्यादा से ज़्यादा ट्रांजैक्शन करते हो, मतलब ऑफलाइन पे नहीं, मतलब कैश डिपॉजिट कैश विड्रॉल ऐसा नहीं, आप, आप अपना जो इंटरनेट बैंकिंग है या फिर आपका जो डेबिट कार्ड है उसको अच्छी तरह से इस्तेमाल करो। जैसे कि आपका मोबाइल रिचार्ज करो, इलेक्ट्रिसिटी बिल पेमेंट करो, एलआईसी का प्रीमियम जमा दो, फ्लाइट बुकिंग करो, होटल बुकिंग करो, और ख़ुद का करो, अपना फैमिली के करो और दूसरा किसी आस पड़ोस का लोगों का भी करवा देना, ताकि आपका जो भी अकाउंट है आपके वहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा ट्रांजैक्शन हो और बैंक समझे कि ये बंदा काफ़ी सारा ट्रांजैक्शन करता है और बैंक के साथ आपका लेन देन अच्छा रहना चाहिए, तभी आपको ये प्री अप्रूव्ड CREDIT CARD मिलेगा। लेकिन मैं बता दूँ कि अकाउंट ओपन करने के साथ साथ ही आपको प्री अप्रूव्ड CREDIT CARD नहीं मिलने वाला है। अकाउंट ओपन करने की काफ़ी दिनों बाद आपको मिलेगा, ये लॉन्ग प्रोसेस है, तो आपको टॉलरेट करना होगा उतना दिन, ठीक है, वेट करना होगा कि जितने दिनों तक आपको ये ब्रांच बैंक वालों आपको प्री अप्रूव्ड CREDIT CARD दे दे। जैसे कि बता दूँ कि मुझे जो फास्ट CREDIT CARD मिला था, मेरे पास तो अभी भी आईटीआर नहीं है, लेकिन जो फास्ट CREDIT CARD मुझे मिला था वो था AXIS BANK का विस्तारा प्लेटिनम CREDIT CARD, जो कि बिना आईटीआर के मुझे मिला था, सिर्फ और सिर्फ <coughs> अच्छा ट्रांजैक्शन करने के लिए। तो बता दूँ इसके बाद क्या करना होगा, आ, जैसा ही आपको प्री अप्रूव्ड CREDIT CARD का ऑफ़र आ जाए तो आपको पता कैसे चलेगा कि प्री अप्रूव्ड CREDIT CARD का ऑफ़र आया है। जैसे कि बता दूँ कि आपको ब्रांच में जाना पड़ेगा, जाने के बाद आपको CREDIT CARD का डिपार्टमेंट होता है, वहाँ पे आपको विज़िट करने के बाद आपको उनसे पूछना है कि सर मेरा जो कस्टमर आईडी बताना है, आपका कस्टमर आईडी जो भी रहेगा, पैन कार्ड का नंबर, डेट ऑफ बर्थ, ये सब कुछ बना बताने पर वो चेक करके बताएगा कि आपको प्री अप्रूव्ड CREDIT CARD का ऑफ़र मिला है कि नहीं। आ, किसी किसी बंदा को भी न्यू CREDIT CARD के लिए ऑफ़र आता है, किसी को भी AXIS BANK FLIPKART CREDIT CARD का ऑफ़र आता है, किसी को भी प्रिविलेज CREDIT CARD का ऑफ़र आता है। तो आपको वहाँ पे सिर्फ अगर अगर प्री अप्रूव्ड CREDIT CARD का ऑफ़र आता है तो आपको वहाँ पे बताना पड़ेगा कि मैं AXIS BANK का FLIPKART CREDIT CARD लेना चाहता हूँ, अगर ये नहीं मिला तो मैं नहीं लेना चाहता। अगर आप, अगर आप AXIS BANK का FLIPKART CREDIT CARD लेना चाहते हो तो, तो इस तरह से आप लोग CREDIT CARD ले सकते हो, लेकिन ये लॉन्ग प्रोसेस है, फिर से बता दूँ। और अगर आपके पास पहले से ही कोई कार्ड है तो इसके लिए आपको दूसरे पार्ट देखना पड़ेगा। और thank you for thank you for watching this video.
और मैं बता दूँ कि ऑनलाइन पे आप आ, इस अकाउंट ओपन करने के लिए अप्लाई कैसे करोगे। तो आपको क्या करना है, सिंपल से यहाँ पे आ, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूँगा। तो इस लिंक में आ, क्लिक करने के बाद आप इस पेज पे आ जाओगे डायरेक्टली। तो ये आपको क्या करना है, गेट ए कॉल बैक पे क्लिक कर देना है। तो क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे एक पेज ओपन हो जाएगा जिसमें आपको क्या देख दिखाई दे रहा है कि name, email ID, mobile number, state, city और एक कैप्चा कोड दिख रहा है। तो आपको सिंपल से क्या करना है, आपका जो नेम रहेगा वो नेम पे डाल देना है, EMAIL ID डाल देना है, मोबाइल नंबर जिस पे वो कांटेक्ट करेगा और स्टेट डाल देना है, आपका जो भी स्टेट रहेगा, सिटी आपका नज़दीकी, उसको डालने के बाद यहाँ पे कैप्चा कोड डाल देना है। उसके बाद I authorise Axis bank call यहाँ पे क्लिक कर देना है। उसके बाद सबमिट कर देना है। सबमिट करने के बाद आपके पास कॉल आ जाएगा। कॉल आने के बाद आपको आ, घर पे आके डॉक्यूमेंट्स पिकअप कर लिया जाएगा, जो भी केवाईसी, और आपके पास जो पासबुक वगैरह सब कुछ डिलीवर कर दिया जाएगा। ठीक है, तो प्लीज़ अगर ये वीडियो अच्छा लगा और इस तरह से नए नए अपडेट पाने के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल.